Adhyatm Aur Jyotish के तमाम दर्शकों का आज के हमारे स्पेशल कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन। आप सबको राधे राधे। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं कि घर में घंटी और शंख का क्या महत्व होता है, क्यों इसको रखना चाहिए और रखना चाहिए तो कौन सी घंटी या शंख का हमें प्रयोग करना चाहिए, घर में पूजा में हम किस प्रकार से इसका पूजन और स्थापन करें। इसी खास विषय को लेकर हम लोग आगे बढ़ेंगे। इससे पहले एक छोटा सा निवेदन, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान है उसको आप जरूर दबा लीजिए, ताकि आने वाले जो कार्यक्रम की नोटिफिकेशन है वो आपको सबसे पहले मिल सके। हम अध्यात्म की बात करें, ज्योतिष की बात करें, वास्तु की बात करें, रत्न रुद्राक्ष की बात करें या कुछ खास इंफॉर्मेटिव चर्चाएं जो संसद छेदन वाले हों, ऐसे कार्यक्रम हम आपके लिए लेकर आते हैं सब प्रमाण। अब जब बात घंटी और शंख की हो तो सबसे पहले इसके अस्तित्व और महत्व को हम समझ लो, इसके, इसको हम समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, जब भी कोई पूजा होती है ना तो आपने देखा होगा उसमें घंटी और शंख रखते हैं। खासकर घंटी बाईं ओर स्थापित की जाती है और जबकि शंख दाहिनी ओर स्थापित किया जाता है। यह उसका एक विधान है। हालांकि वो बात अलग है कि हम कभी-कभी अपनी मर्जी के अनुरूप उसे उल्टा सुल्टा, दाएं बाएं, ऊपर नीचे कहीं भी रख लेते हैं, जबकि ऐसा कदापि नहीं करना चाहिए। हर चीज की एक व्यवस्था है। तस्मात् शास्त्रम प्रमाणम ते कार्याकार्य व्यवस्थितो। भगवान गीता के सोलहवें अध्याय के अंत में कहते हैं कि हे अर्जुन, हर व्यवस्था कार्य और अकार्य, क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, उसके लिए शास्त्र प्रमाण है। तस्मात् शास्त्रम प्रमाणम, उसके लिए शास्त्र प्रमाण है, इसलिए आपको मनमुखी आचरण नहीं करना चाहिए। जो व्यक्ति, भगवान कहते हैं हे अर्जुन, जो व्यक्ति मनमुखी आचरण करके उसको स्थापित करता है, रखता है, उसका भोग करता है, उपभोग करता है, वह व्यक्ति न तो सुख पाता है न सिद्धि को प्राप्त होता है। तो इसलिए इन सब चीजों को व्यवस्थित तो रखना है ही, क्योंकि वह शास्त्र की एक व्यवस्था है कि उसको कहां पर कैसे व्यवस्थित करना है। लेकिन इसका विशेषता क्या है, इसकी प्रमाणिकता, इसकी विशेषता क्या है कि घंट और शंख, घंट और शंख, शंख जो है हमें रखना ही चाहिए। इसका प्रमाण भी शास्त्र में ही है। इसका प्रभाव, इसके रखने की विशेषता, महत्ता भी हमारे यहाँ शास्त्र ही प्रतिपादन करते हैं। क्यों? इसका मंत्र बता रहा है। क्वा तुम पुरा सागरोत्पन्नः, शंख के लिए बताया गया है कि तुम, तुम जो है सागर से उत्पन्न हुए, तुम पुरा सागरोत्पन्ना विष्णुना निगृहीत करे। भगवान विष्णु की प्रसन्नता के लिए, महालक्ष्मी की प्रसन्नता के लिए शंख को रखना, रखा जाता है, उनको रखना आवश्यक माना जाता है। और हर व्यक्ति जीवन काल में महालक्ष्मी का कृपा पात्र होना चाहता है। हर व्यक्ति जीवन में अधिक से अधिक धन कमाना चाहता है। हर व्यक्ति, क्योंकि इस समय जो युग है वो अर्थ प्रधान युग है, इसलिए भी जो है शंख की एक महत्ता, एक विशेषता है। शंख महालक्ष्मी का सहोदर भाई माना जाता है।
क्योंकि समुद्र उत्पन्न से ही लक्ष्मी उत्पन्न हुई थी और शंख भी वहीं उत्पन्न हुआ था। चौदह रत्नों में दोनों की उत्पत्ति हुई। अब आप समझ चुके होंगे कि शंख की प्रधानता घर में क्यों है। अब बात आती है घंटी की। तो जब उसका पूजन होता है तो उस समय मंत्र के साथ एक शब्द प्रयोग किया जाता है, गरुड़ घंटाय नमः या घंटस्थ गरुड़ाय नमः। घंटी पर भगवान गरुड़ का पूजन होता है और गरुड़ कोई और नहीं, आप सब जानते हैं कि भगवान श्री हरि का वाहन है गरुड़। अब आप समझ चुके होंगे कि इसकी जो विशेषता है, जो महत्ता है, जो प्रधानता है, वह क्यों है। यानी घंटी और शंख दोनों ही भगवान विष्णु को प्रिय हैं, मां लक्ष्मी को प्रिय हैं, और इसीलिए इनकी प्रसन्नता के लिए, इनके प्रीत्यर्थ घंटी और शंख दोनों ही पूजा में रखे जाते हैं, क्योंकि लक्ष्मी और नारायण दोनों ही हमारे आराध्य हैं। अब वो बात अलग है कि हम देवताओं को, को या भगवान को किस रूप में, किस नाम से हम पूजते हैं, पुकारते हैं, जानते हैं, वो विषय बहुत अलग हो जाता है। खैर उसको आज का हमारा विषय नहीं है, लेकिन ये बात स्पष्ट हो चुकी है कि घंटी और शंख की प्रधानता भगवान श्री हरि के प्रीत्यर्थ है, भगवान कृष्ण के, भगवान राम की, जिसको भी आप मानते हो अपने आराध्य और इष्ट, उनके प्रीत्यर्थ इसको रखा जाता है। माँ लक्ष्मी की प्रसन्नता के लिए हम शंखों को घर में रखते हैं। जब हम वास्तु की बात करते हैं, आज वास्तु का बहुत प्रचलन है। वास्तु के नाम पे अलग-अलग भ्रांतियां फैलाई जाती हैं, अलग-अलग चीजें बताई जाती हैं, अलग-अलग जो बातें बताई जाती हैं वो कभी-कभी बिना लॉजिक की होती हैं, कभी-कभी कुछ तीर तुक्के की होती हैं, जबकि शास्त्रीय उनका कोई ऐसा विधान होता है या नहीं होता है, उस चीज पर हम कभी विचार ही नहीं करते हैं। घंटी और शंख ये दोनों ही वास्तु दोष का निवारण भी है। इसलिए सदैव से ही हमारा जो पूजा पाठ की पद्धति है, हमारा जो कर्मकांड की पद्धति है, हमारी जो आनुष्ठानिक पद्धति है, वो हमेशा से सभी चीजों के उपाय को एक साथ लेकर चलती है।